हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे catecholamine synthesis की और टायरोसिन कैटाबॉलिज्म की। तो इसमें हम देखेंगे catecholamine synthesis कैसे होती है और टायरोसिन का क्या कैटाबॉलिज्म होता है। तो हम शुरू करते हैं फिनाइल एलानिन से। ये एक इसेंशियल अमाइनो एसिड है। अब जब ये इसेंशियल अमाइनो एसिड है तो डाइट में होना इसका ज़रूरी है। बहरहाल हम बात करते हैं आगे की। तो देखिए phenyl alanine phenyl alanine hydroxylase की प्रेजेंस में यहाँ पे को फैक्टर होता है बी एच फोर, जिसको हम टेट्राहाइड्रोबायोप्टेरिन बोलते हैं। इसके साथ ये कन्वर्ट हो जाता है टायरोसिन में, और ये जो बी एच फोर है ये अब कन्वर्ट हो जाता है बी एच टू में, ठीक है। तो हमारा ये टायरोसिन मिल गया, एंजाइम प्रेजेंस ये है और यहाँ पे को फैक्टर बी एच फोर है, तो ये टायरोसिन मिल गया। अब टायरोसिन के फेथ की बात करें तो देखिए टायरोसिन के यहाँ पे दो फेथ की बात की गई, हालांकि और इसके फेथ हैं लेकिन हम दो पे बात कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे टायरोसिन कन्वर्ट हो जाता है डोपा में। तो देखिए डोपा क्या है, डाईहाइड्रोक्सी फिनाइल एलानिन। तो डाईहाइड्रोक्सी फिनाइल में ये कन्वर्ट हो जाता है और यहाँ पे एंजाइम जो प्रेजेंट होता है वो होता है टायरोसिन हाइड्रोक्सिलेज। तो टायरोसिन हाइड्रोक्सिलेज इसको डोपा में कन्वर्ट कर दिया और को फैक्टर बी एच फोर वही पुराना वाला है। अब इधर आगे बात करने से पहले हम इधर बात कर लेते हैं पहले। तो देखिए यहाँ पे टायरोसिन से देखिए होमोजेनेस्टिक एसिड बनता है, ठीक है। होमोजेनेस्टिक एसिड क्या है, ये देखिए ये डायरेक्ट नहीं बनता है, बीच में एक यहाँ पे देखिए इंटरमीडिएट बनता है जिसको हम बोलते हैं पैराहाइड्रोक्सी फिनाइल पायरुवेट, पी एच पी पी, ठीक है। तो ये बनता है, फिर इसके बाद फिर बनता है होमोजेनेस्टिक एसिड। फिर देखिए होमोजेनेस्टिक एसिड, देखिए यहाँ पे ये होमोजेनेस्टिक एसिड जो है ये कन्वर्ट हो जाता है मेलिलैक्टो एसिटिक एसिड में, ठीक है। तो ये मेलिलैक्टो एसिटिक एसिड ये फिर कन्वर्ट होता है फ्यूमरेट में, और फ्यूमरेट यहाँ चला जाता है टीसीए में, और यहाँ से एनर्जी प्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो ये टायरोसिन का फेथ हमने देख लिया। और उसके अलावा देखिए यहाँ पे होमोजेनेस्टिक एसिड को कंप्लीट ही कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे एक एक्स्ट्रा चीज़ मैं बता दे रहा हूँ कि होमोजेनेस्टिक एसिड ये देखिए ये आगे जाता है और यहाँ पे ये बनाता है इंटरमीडिएट के बाद फ्यूमराइल एसिटो एसिटेट, जिसको हम एफ ए ए बोलते हैं, ठीक है। फिर ये फ्यूमराइल एसिटो एसिटेट देखिए फ्यूमरेट बनाता है और एसिटो एसिटेट बनाता है। तो देखिए ये फ्यूमरेट जो होता है ये आगे जाके ग्लाइकोजेनिक फेट इसका होता है, और ये एसिटो एसिटेट ये कीटोजेनिक फेट होता है, यानी कीटोन बॉडीज़ के फॉर्मेशन में हेल्प करता है। तो हम जानते हैं स्टारवेशन की कंडीशन में ये फिनाइल एलानिन इसमें देखिए कीटोजेनिक और ग्लूकोजेनिक दोनों फेट होता है, यानी ये कीटोन बॉडी से भी एनर्जी प्रोडक्शन करते हैं और ग्लूकोनियोजेनेसिस से भी एनर्जी प्रोडक्शन करते हैं। तो देखिए इस पाथवे से ये प्रोड्यूस करते हैं, क्योंकि जब फास्टिंग कंडीशन होती है उसमें अमाइनो एसिड का ब्रेकडाउन होता है, तो उसमें ये टीसीए तो नहीं चल पाएगी, क्योंकि टीसीए इसलिए नहीं चलेगी कि यहाँ पे ऑक्सैलो एसीटेट ये बिजी होता है हमारे ग्लूकोनियोजेनेसिस में, और ऑक्सैलो एसीटेट की डिफिशियंसी हो, डिफिशियंसी हो जाती है, जिसकी वजह से ये फ्यूमरेट जो है यहाँ पे टीसीए में नॉर्मली देखते हैं जा रहा है, लेकिन ये टीसीए में नहीं जा पाएगा, बल्कि ये चला जाएगा ग्लूकोनियोजेनिक पाथवे में, ठीक है। फिर देखिए एसिटो एसीटेट का क्या है, कीटोजेनिक फैट है, और फ्यूमरेट का ग्लाइकोजेनिक फैट है, ठीक है। तो ये हो गया। तो इससे हमें पता चला कि ये फिनाइल एलानिन जो है इसमें डुअल नेचर है, यानी ये कीटोजेनिक भी है और ग्लूकोजेनिक भी है, ठीक है, ये हो गया। अब उसके बाद फिर हम देखते हैं यहाँ, यहाँ हम पहुँचे थे डोपा तक। अब देखिए डोपा के दो फेथ हैं, एक देखिए यहाँ देखिए डोपा जो है ये मेलानिन में कन्वर्ट हो रहा है और यहाँ पे जो एंजाइम प्रेजेंस है वो है टायरोसिनेज। तो टायरोसिनेज की प्रेजेंस में डोपा मेलानिन में कन्वर्ट हो गया। और दूसरा फेज क्या है, तो देखिए डोपा यहाँ पे डोपा डी कार्बोक्सिलेज के प्रेजेंस में बी सिक्स यहाँ पे कोफैक्टर है यानी पी एल पी, ये डोपामीन में कन्वर्ट हो गया। तो देखिए डोपामीन हमको मालूम है ये हमारा catecholamine है, तो ये डोपामीन ये कहाँ बनता है, माइटोकॉन्ड्रिया के बाहर साइटोसोल में। अब उसके बाद माइटोकॉन्ड्रिया के बाहर जब ये डोपामीन बन गया, अब मान लो नॉर एपिनेफ्रिन बनना है, डोपामिनर्जिक न्यूरॉन है तो डोपामीन सीधा सिक्रेट हो जाएगा, लेकिन अगर डोपामिनर्जिक न्यूरॉन नहीं है तो नॉर एपिनेफ्रिन बनना है, तो ये डोपामीन चला जाता है हमारे सिनेप्टिक वेसिकल जो होते हैं, सिनेप्टिक वेसिकल्स के अंदर ये डोपामीन एंटर करता है और अंदर एंटर करेगा, फिर अंदर जब डोपामीन आएगा फिर ये डोपामीन डोपामीन बीटा हाइड्रोक्सिलेज की प्रेजेंस में ये कन्वर्ट हो जाता है नॉर एपिनेफ्रिन में। अब अगर ये न्यूरॉन नॉर एपिनेफ्रिनर्जिक है तो ये नॉर एपिनेफ्रिन इसको सिक्रेट करना है, तो यहाँ पे नॉर एपिनेफ्रिन अपने आप यहाँ पे यहाँ पे एक्यूमुलेट रहेगा सिनेप्टिक वेसिकल्स में। लेकिन अगर ये नॉर एपिनेफ्रिन नहीं बल्कि इसको एपिनेफ्रिन सिक्रेट करना है इस न्यूरॉन को, तो अब देखिए ये जो नॉर एपिनेफ्रिन सिक्रेट हुआ ये दोबारा सिनेप्टिक वेसिकल से बाहर चला जाएगा और बाहर जाएगा और यहाँ पे जो नॉर एपिनेफ्रिन है ये कन्वर्ट हो जाएगा एपिनेफ्रिन में, ठीक है। ये सिनेप्टिक वेसिकल में नहीं होगा बल्कि बाहर होगा, एपिनेफ्रिन में कन्वर्ट होगा। और यहाँ पे जो एंजाइम प्रेजेंट होगा उसका नाम है phenyl ethanolamine N methyl transferase, या जिसको हम सादा तौर पे एन मिथाइल ट्रांसफरेज बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे cofactor S A M present होता है, एस एडिनोसिन मिथियोनिन, ठीक है, ये कोफैक्टर प्रेजेंट है। तो फिर यहाँ से नॉर एपिनेफ्रिन कन्वर्ट हो गया एपिनेफ्रिन में, अब एपिनेफ्रिन दोबारा सिनेप्टिक वेसिकल के अंदर आएगा और यहाँ पे ये स्टोर रहता है, ये हो गया। और तो हमने क्या देखा कि ये डोपामीन से नॉर एपिनेफ्रिन बनने की जो प्रोसेस है ये सिनेप्टिक वेसिकल के अंदर होती है, इसी वजह से ऐसा होता है, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ तक हमने बात कर ली। अब इसके बाद देखिए ये डोपामीन के भी दो फेथ हैं, एक तो हमने यहाँ बात कर ली और दूसरा देखिए क्या है, होमोवैलेनिक एसिड का फॉर्मेशन ये करता है, इसमें भी कई स्टेप्स हैं। और नॉर एपिनेफ्रिन देखिए इसके भी दो फेथ हैं, एक हमने बात किया कि एपिनेफ्रिन में कन्वर्ट होता है और दूसरा हमने बात किया कि देखिए ये nor epinephrine catechol O methyl transferase की मदद से ये नॉर मेटानेफ्रिन में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, नॉर नॉर मेटानेफ्रिन। और फिर एपिनेफ्रिन देखिए बना, अब एपिनेफ्रिन देखिए इसको भी ब्रेक डाउन करता है कैटाकोल ओ मिथाइल ट्रांसफरेज और इसको मेटानेफ्रिन में कन्वर्ट कर देता है। और ये देखिए मेटानेफ्रिन देखिए फिर यहाँ पे मोनोअमाइन ऑक्सीडेज वर्क करता है और इसको कन्वर्ट कर देता है वेनाइल मेंडेलिक एसिड में। फिर देखिए वेनाइल मेंडेलिक एसिड इधर से भी आया और यहाँ नॉर मेटानेफ्रिन जो था इस पर भी देखिए मोनोअमाइन ऑक्सीडेज वर्क किया और ये भी वेनाइल मेंडेलिक एसिड बनाता है, ठीक है, ये हो गया। तो हमको देखना है कि नॉर एपिनेफ्रिन एपिनेफ्रिन देखिए दोनों के स्ट्रक्चर लगभग सेम होते हैं, तो इस वजह से देखिए दोनों पे एक ही एंजाइम वर्क कर रहे हैं, इस पे एंजाइम वर्क कर रहा है, ये मेटानेफ्रिन बन रहा है, ये नॉर मेटानेफ्रिन बन रहा है, फिर उसके बाद मोनोअमाइन ऑक्सीडेज वर्क कर रहा है और दोनों के प्रोडक्ट सेम हो रहे हैं, ठीक है, ये इसका फेथ हो गया। और यहाँ पे रेगुलेशन की बात करें एंजाइम की, तो देखिए ये एन मिथाइल ट्रांसफरेज एंजाइम जो है ये कॉर्टिसोल इसको स्टिमुलेट करते हैं, ठीक है, इस वजह से एपिनेफ्रिन सिक्रीट होता है। और इस पे डोपा डिकार्बोक्सिलेज की बात करें तो देखिए कार्बिडोपा ड्रग है जो इस डोपा डिकार्बोक्सिलेज को इनहिबिट करती है, ठीक है, ये हो गया। और यहाँ पे कुछ एंजाइम डिफिशियंसी है और उससे रिलेटेड डिजीज़ जो है बहुत फेमस डिजीज़, वो यहाँ पे भी बता दिया गया। तो देखिए फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सिलेज की अगर डिफिशियंसी हो रही है उसकी वजह से फिनाइल कीटोन्यूरिया देखने को मिलेगा। फिनाइल कीटोन्यूरिया के बारे में अगली वीडियो में हम बात करने वाले हैं। और यहाँ देखिए टायरोसिनेस की अगर डिफिशियंसी हो रही है तो ये डोपा मेलानिन में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, इसकी वजह से एल्बिमिनिज्म देखने को मिलेगा, ठीक है, ये हो गया। और अगर देखिए यहाँ पे होमोजेनिस्टिसेट ऑक्सीडेज की डिफिशियंसी हो रही है तो ये होमोजेनिस्टिक एसिड ये इसमें कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से एल्केप्टोन्यूरिया हमको देखने को मिलेगा, ठीक है, ये हो गया। और अभी आगे हम इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे तीनों के बारे में, ठीक है। तो हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हुआ।